हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज का टॉपिक डिस्कस करते हैं deferred action for childhood arrivals, DACA करके शॉर्टकट है DACA। I am professor Aditya Kedari. Let's discuss this program which is in United States of America. तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये है क्या। The program was announced by Mister Barack Obama in 2012। तो बराक ओबामा ने अमेरिका में ये 2012 में ये प्रोग्राम अनाउंस किया था। तो इसका purpose basically it allows young people brought to the US as children to apply for a temporary status that shields them from deportation and allows them to work. तो डिपोर्टेशन से जो नए बच्चे, जो यंग किड्स, जो बच्चे जो यूएस में लाए जाते हैं, कैसे भी, like they might be brought by illegal passport या ट्रैफिकिंग से भी आ सकते हैं, किसी भी तरीके से वो बच्चे अगर अमेरिका में आ जाते हैं तो उनको एक टेम्पररी स्टेटस मिलता है, जिसके वजह से उनको इलीगल इमिग्रेंट्स करके बोला नहीं जाता है, जिसके वजह से उनको जॉब मिलती है, वो काम कर पा, कर पाते हैं, पढ़ाई कर पाते हैं और उनको डिपोर्ट नहीं किया जाता। It allows these young people to work in America without getting deported. उनको इलीगल इमिग्रेंट्स का स्टेटस नहीं मिलता। तो एक तरीके से एक ह्यूमैनिटेरियन प्रोग्राम है, जो बच्चे, जो यंग लोग जो अमेरिका में आ तो गए हैं, लेकिन अब they are finding it difficult to go out और उनको बाहर फेंका ना जाए, वो बाहर किधर उनको जगह नहीं जा, उनको जा, जा, जाने के लिए कोई जगह नहीं हो, तब ये प्रोग्राम उनको बहुत हेल्प करता है ताकि वो अमेरिका में रह सके और वो जॉब भी कर सके, कुछ काम कर सकते खुद की लाइवलीहुड के लिए। ठीक है, ये जो स्टेटस है DACA का, ठीक है, ये दो साल के लिए रहता है और इसको रिन्यू कर, रिन्यू कर सकते हैं आप कि हर दो साल के बाद इसको रिन्यू कर सकते हैं, but it does not provide for a part to citizenship. देखिए, सिटीजनशिप नहीं मिल सकती आपको अगर आप बाहर से इलीगली अंदर आए हैं तो आपको एक तरीके से उसको सिटीजनशिप नहीं मिल सकती, आप वहां पे काम कर सकते हो, आपको डिपोर्ट नहीं किया जा सकता। But that does not mean कि आपको ऐसा लग रहा है कि हर दो साल में रिन्यू कर करके कल जाके यूएस सिटीजनशिप बन, सिटीजन बन जाऊंगा या बन जाऊंगी और सारे जो गवर्नमेंट के सारे फैसिलिटीज जो है वो मुझे मिल जाएंगे, ऐसा नहीं है। ओके, उसके बाद why it is in the news. The US Supreme Court ruled that the US government may not immediately proceed with its plan to end a program protecting about 7 lakh young immigrants known as dreamers from deportation. ठीक है, तो ट्रम्प साहब जो थे उन्होंने ऐसा 2017 में बोला था कि इस प्रोग्राम को हम बंद कर देंगे, ऑल राइट, बिकॉज ये बंदा इमिग्रेशन के खिलाफ था, ये बंदा मल्टी रिलीजियस सोसाइटी के खिलाफ था, ये बंदा बोलता था कि सन ऑफ द सॉइल के हम सिर्फ अमेरिकन को प्रमोट करेंगे, एच वन बी जो वीज़ा है, इंडियन वीज़ा बहुत कैंसिल किए। तो ये this was one of the measures की जो भी अंदर है इस प्रोग्राम की, इन लोगों को हम डिपोर्ट कर देंगे। तो ऑब्वियसली बहुत लोग डरे हुए थे इसके वजह से। सुप्रीम कोर्ट भी प्रेशर में था, गवर्नमेंट ने ऐसा डिसीजन लिया है। तो अब गवर्नमेंट ने, सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि जो रीजन प्रोवाइड किया गवर्नमेंट ने वो इनसफिशिएंट है।
The reason has to be much stronger, क्योंकि here we are dealing with human life. हम एक लोगों के, एक यंग लोगों की लाइफ के साथ हम खेल रहे हैं। आप ऐसे प्रोग्राम बंद करके इन लोगों को लावारिस नहीं बना सकते। ये काम कहाँ करेंगे, बाहर कहाँ जाएँगे? बचपन से अगर इसी देश में अगर वो पाँच छः सात आठ सालों से काम कर रहे हैं, उनकी फैमिलीज है, उनके घर हैं, जॉब्स हैं, या कोई पढ़ रहा होगा, तो उन बच्चों का क्या? तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर ये प्रोग्राम आपको बंद करना है तो you have to provide a stronger reason for the immediate stoppage of this, immediate end to this program. तो अलग आपको कोई स्ट्रॉन्ग रीजन देना पड़ेगा। तो this obviously is a big blow to President Donald Trump. उनका जो सेंट्रल कैंपेन प्रॉमिस था, ये इमीडिएटली इसको टर्मिनेट कर देंगे, क्योंकि जो लोकल लोग हैं उनको ऐसा लगता है कि बिकॉज ये लोग बाहर से आते हैं लीगली इलीगली और रुक जाते हैं, कल जाके यूएस सिटीजनशिप बन जाते हैं, सिटीजन मिल जाती है इनको, और जो लोकल लोग हैं वहाँ के उनको जॉब नहीं मिल रही है। तो ऑब्वियसली बराक ओबामा ने जब ये किया था तो ट्रंप साहब ने बोला था कि it's an illegal executive amnesty for hundreds of thousands of young immigrants. तो ये बराक ओबामा की किसी प्रेसिडेंट से ज़्यादा आप मिसयूज कर रहे हैं आपके पावर का। तो ट्रंप ने बोला कि हम ये प्रोग्राम इमीडिएटली बंद करेंगे जो बराक ओबामा ने स्टार्ट, बराक ओबामा ने स्टार्ट किया था 2012 में। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने तो इसको खारिज कर दिया है, जो कि बहुत ही अच्छी news है, बिकॉज जो लोग हैं सात लाख लोग is not a few number. अभी कोविड नाइन्टीन भी चल रहा है, पैंडेमिक चल रहा है, अगर इनको आप डिपोर्ट कर दोगे तो ये लोग कहाँ जाएँगे obviously. So it's a big problem. तो इसको एंड ना करें, यही इसमें आप मॉडिफाई कर सकते हो, अमेंड कर सकते हो इस, इस प्रोग्राम को, इस पॉलिसी को, लेकिन बंद कर देना ये थोड़ा सा अच्छी बात नहीं है। जो इमिग्रेंट्स हैं वहाँ पे आए हुए हैं उनके लिए बुरी बात है अगर ये कल प्रोग्राम बंद हो जाता है तो। सो आई होप आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो। आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करिए, SUBSCRIBE करिए चैनल को, अच्छा लगता है। I keep making this news related videos. Professor Aditya, Aditya Kedari signing out.